गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम क्लास फाइव का lesson moral science lesson three पढ़ेंगे, जिसका नाम है साहसी पृथ्वी सिंह। ये पृथ्वी सिंह बहुत ही साहसी थे, इनकी आज हम विशेषता को जानेंगे इस कहानी के माध्यम से। साहस की कोई उम्र नहीं होती, चाहे वो छोटा हो या बड़ा। बचपन में भी छोटे बच्चे अत्यंत साहसी होते हैं और बड़े होकर वो और साहसी हो जाते हैं। यह एक ऐसी आंतरिक प्रतिभा है जो स्वतः ही उत्पन्न होती है, इसे अपने अंदर ही समाहित रहती है। इसे उत्सुकता, इसे उत्पन्न करना स्वयं अपनी इच्छा के अनुसार होती है। यह सभी को विरासत में प्राप्त हो ज़रूरी नहीं है। किसी व्यक्ति को साहसी बनाने में उसकी परिस्थितियाँ भी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती हैं। आइए हम आज आपको इसी साहस के अद्भुत उदाहरण पर आधारित एक घटना बताते हैं। यह उस समय की बात है जब हिंदुस्तान पर मुगलों का शासन था। दिल्ली के सिंहासन पर औरंगज़ेब आसीन थे। दिल्ली के सिंहासन यानी दिल्ली के जो राज राजगद्दी थी उस पर औरंगज़ेब का शासन था, वो उस पर बैठते थे। वह एक क्रूर और कट्टर शासक के रूप में विख्यात थे। वो बहुत ही क्रोधी थे और बहुत ही निर्दयी तरह के वो शासक थे। उनके दरबारियों में उच्च पदों पर कई मुगल और हिंदू शासक जमी आसीन थे। एक दिन बादशाह अकबर राज्यसभा में बैठा अपने सरदार व राजाओं से वार्तालाप कर रहा था। वह औरंगज़ेब अपनी राज्यसभा में सभी सरदारों से और राजाओं से बातचीत कर रहा था। तभी एक सैनिक बड़े बड़े से पिंजरे में से एक विशाल काया और खूंखार सिंह को लेकर आया। उसने वह सिंह बादशाह के सम्मुख प्रस्तुत किया, रख दिया। उस सिंह को देखकर बादशाह बहुत प्रसन्न हुए, खुश हो गए। उन्होंने कहा, मैंने आज तक इतना विशाल और खूंखार सिंह नहीं देखा। वो बहुत ही भयानक शेर था। दरबार में बैठे सभी दरबारियों ने बादशाह की हाँ में हाँ मिलाई कि बच्चों, आपको भी पता होगा, जब शासक बोलता है तो सभी हाँ में हाँ ज़रूर ही मिलाते हैं। और कहा, आप बिल्कुल सही फरमाते हैं जहाँपनाह। तभी दरबार में उपस्थित राजा यशवंत सिंह ने कहा, जहाँपनाह, मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ कि यह सिंह सबसे अधिक बलवान है। उन्होंने कहा कि मैं, राजा जसवंत सिंह ने कहा कि मैं आपकी बात से सहमत नहीं हूँ, सबसे अधिक बलवान ये सिंह नहीं हो सकता। मेरे पास भी एक ऐसा सिंह है जो आपके सिंह से कहीं अधिक बलवान है।